हेलो एवरीवन माई नीम इस कांक्षा शुक्ला एंड वेलकम बैक तो दुस्यूटीब चैनल आज के वीडियो में हम एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं देट इस फॉरेस्ट्री आप सभी लोगों को पता है कि अगरिकल्चर और फॉरेस्ट्री का जो पार्ट है वो new add किया गया है ACF examination में भले ही अभी examination में क्या है uncertainty है कि कब होगा बट आप लोगों को अपनी जो preparation है उसको continue maintain करना चाहिए जो भी आप जैसा भी पढ़ना है आप लोगों को continue पढ़ते रहना चाहिए तो चली मैंने सोचा था कि एक नया सब्जेक्ट जो हम स्टार्ट करना है तो फॉरेस्ट्री को हम स्टार्ट करने वाले हैं तो चली सबसे पहले हम इसका syllabus देख लेते हैं कि किस तर सब्सक्राइब करेंगे तो टूटल मैंने आप लोगों को देखने में थोड़ी शोटे लग रहे हैं बट एक-एक टॉपिक के अंदर गया content बहुत सारा है आप लोग मारिक नंदन बुक जो है इसकी स्टेंड बुक उसको आप लोग यूज करेंगे तो आप लोग अच्छ अगर आप हिंदी मीडियम से अगर आपको पढ़ने में कोई तकलीफ नहीं हो रही तो आप बिल्कुल उसको यूज करें अधरवाइस हिंदी मीडियम की जो लोकल कोचिंग की बुक आ रही है उनको भी आप यूज कर सकते हैं तो यह जो के मानिक नंदन वाली बुक है वो क किस तरह से nursery होता है उस तरह का किस तरह का क्लासिफिकेशन है यह तो इस सब्सक्राइब बट यह है कि हर एक दिन थोड़ा-थोड़ा cover करते हुए एक दिन यह topic वो cover हो जाएगा ऐसा नहीं है कि कर नहीं सकते कभी नगभी तो आप start करेंगे पढ़ना तो दीरे-दीरे करके ही यह complete होगा अगर आप सुचेंगे कि एक दिन में आप 2-4 chapter पढ़ ले तो यह possible नहीं है हम इसको दीरे-दीरे करके पढ़ते जाएंगे और वीडियो की जो frequency है वो आप लोगों की इंटरस्ट के पर depend करेगा मैं देखूंगे कि किस टाइप का watch time है किस टाइप का views है उसे सबसे वीडियो की frequency रहेगे अदरवाइस दीरे-दीरे करके तो मैं इसको complete करूंगे अगर आप लोग अच्छा इंटरस्ट लेंगे तो हर alternate day में इसकी वीडियो को मैं पोस्ट करूंगे और अगर और अच्छा इंटरस्ट अगर लोगों में मिछे दिखेगा पढ़नेगा तो मैं वीडियो को daily भी कर सकते हूं तो चलिए स्टाट करते हैं देखे सबसे पहले silvy culture फिर उसके बाद silvy culture system उसके बाद silvy culture mangrove cold desert के बारे में पढ़ना है फिसल्वी culture of trees agroforestry social forestry ठेक है उसके बाद joint forest management and tribology उसके बाद आप देखेंगे तो forest soil conservation यह थोड़ा सा environment से related है जैसे आप लोगोंने थोड़ा बहुत biology environment में पढ़ा हुआ तो उससे related subject है अगर आप इसको पढ़ते हैं तो यह agriculture के compare मैस compare मुझे तो यह जादा बेटर लगा अ environment and conservation उसके बाद next आप देखेंगे तो biodiversity, tree improvement and view technology उसके बाद देखेंगे आप forest management and management system उसके बाद forest working plan उसके बाद देखेंगे forest mensuration and remote sensing के बारें पढ़ना है फिर उसके बाद survey and forest engineering उसके बाद forest ecology, ethnobiology, botany उसके बाद forest resource utilization उसके बाद देखेंगे forest protection wildlife last topic forest forest economy and legislation तो यह जो है यह last topic है यह था पूरा इसका syllabus देखने से बहले यह लग रहा है कि कम topics है बट एक चैप्टर के अंदर बहुत सारा है कुछ है पढ़ने के लिए बट इसको हम one by one पढ़ते जाएंगे चलिए सबसे पहला topic जो है सिल्वी कल्चर इसकी शुरुवात करते हैं चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर लेक्चर नुमबर बन इसमें हम सिल्वी कल्चर और इससे रेलेटेट कुछ important topics को देखेंगे यह first chapter है यह भी काफे लंबा है जिसमें कि हम ब्रेक करके वन एक एक topic को one by one cover करते जाएंगे सो सबसे पहले जानते हैं what is सिल्वी कल्चर सिल्वी कल्चर क्या होता है सिल्वी कल्चर is that branch of forestry which deals with establishment, development, care, reproduction of strands of timber timber क्या होता है जैसे यह salt हो गया, shagorn हो गया, यह सब जो पेड होते है इसे क्या होता है यह कि हम जैसे doors हों गया यह सब subscribe and furniture बनाते है तो ऐसी लगडियों को हम क्या कहते है तिंबर कहते है तो silvy केर करते हैं किस तरह से फिर डेवलप होंगे तब यह आगे चल करके हमारे काम आएंगे रिप्रोडक्शन मतलब कि किस तरह से एक पेड़ से दूसरे पेड़ यह जो पूरी इन सब चीजों की स्टाडी होती है वो कहलाते है सिल्वी कल्च्चर एक बार और देख लीजिए पेड़ से आपको और भी पेड चाहिए तो यह पूरा प्रोसेस है यह ब्रांच है फोरेस्ट्री का जिसके अंतरगत हम यह साही चीज़े करते हैं तो आपको यह चीज़ बिल्कुल अच्छे सियाद रखना है कि what is silvy culture I hope so आप लोगों को clear हो गया होगा अब इसके बाद न मतलब कि जो भी हम करते हैं ट्री को ग्रो करने लिए जो भी हम प्रोसेस अपनाते हैं वह सारा कुछ क्या है कि वह सिल्वी कल्चर के अंतरकत आता है के बाद नेक्स देखें silvix silvix क्या होता है silvix is the study of life history and general characteristic of forest trees and crops with particular reference to environmental factor मतलब कि आप इसको ध्यान से समझे कि silvix क्या है एक तरह से हम study करते है कि कोई भी ट्री है या फिर कोई भी क्रॉप है उसका एक particular environmental factor को लिए करके कि यह जो है यह particular case में किस तरह से behave करेगा इसका किस तरह से हमें ध्यान रखना च सकते कि silvix culture क्या एक broad term है उसका just एक part है silvix जिसमें कि हम एक particular tree और या फिर जो भी कोई crop है उनका हम particular environment factor जैसे कि मालेजियन का temperature pressure इस तरह का जो भी climatic factor होता है जो भी इंवर्मेंट से related factors है उनके basis पे हम उसके characteristic की study करते हैं उसको हम silvix कहते हैं silvix culture जो होता है उसके बहुत सारे dimension है जैसे कि forestry आप भी आप देखी रहें syllabus में forest mensuration forest का हम किस तरह से utilization करेंगे forestry related laws है, economics है, management है यह सारे topics silvix culture के अंतरगत आते हैं तो पहले तो आप silvix culture and silvix का definition उसको अच्छी तरह से clear कर लेजे अब उसके बाद next हम दोनों की पीछ difference देखेंगे कि दोनों की पीछ main difference क्या है तो आपको पता है, सबसे पहले तो आप उसका definition याद रखेंगे कि दोनों का definition क्या है, एक बर फिर से हम definition को देख लेते हैं कि silvix culture क्या है कि एक branch of forestry का जिसके अंतरगत timber को हम किस तरह से establish करेंगे, development करेंगे, उनका care करेंगे, उनका reproduction करेंगे तो ये सारी चीज़े जो आती है, वो silvix culture के अंतरगत आती है, और ये जो silvix है, silvix में क्या आता है कि हम एक particular जो भी crop है या फिर जो forest में trees पाया जाते हैं, उनका characteristics के हम study करते हैं कि वो particular environment factor के reference में जैसे कि कोई भी अगर मालेजी हम crop select करते हैं, वो उसके regarding किस तरह का temperature होन जिसमें वो develop करेंगे, तो ये सब जो study होती है, वो silvix के अंतरगता आती है, अगर आप देखें, तो ये जो silvix culture होता है, ब्रॉट टर्म है, उसका एक छोटा पार्ट है, ये silvix, उसके बाद देखे, it is the science dealing with both theory and practice, इसमें किया silvix culture के अंदर हम theoretical चीज़ें भी पढ़ते ह उसको हम actual में practice भी करते हैं, इसमें अगर आप देखें तो ये just basic principle है, जो कि silvix culture में काम आता है, तो इसके बाद next अगर आप देखेंगे, तो it deals with procedure of receiving natural regeneration under various system and methods of tending and of young crop, crops मतलब कि ये generally deal करता है, कि किस तरह से हम natural regeneration करेंगे, आप लोगों ना भी देखा न कि timber का reproduction भी ज़रू लेकिन इसमें क्या होता है, कि हम जो trees की study होती है, इसको हम biological unit, government, laws governing the growth and effect, इसके बाद next देखें, objectives of silvix culture, objectives का मतलब क्या होता है, कि हमारा aim क्या है, हम silvix culture की study करें, उसका हमारे life में क्या use है, तो हम देखेंगे, कि हम इससे क्या क्या benefit वो कर सकते है, इसका पीछे हमारा volume per unit area, यानि कि जो भी हम production कर रहे हैं, जो भी हम timber उगाना चाहा रहे हैं, वो per unit area में जादा जादा हम maximum ले सके, यानि कि जो भी हमारा production हो, उसको हम और अच्छे से बढ़ा सके, उसके बाद देखें, जो timber है, वो उसकी quality superior, ठीके production of superior quality timber, अगर हम इसके बारे में development के बारे मे उनकी quality को improve कर सकते हैं, अगर हम यह सब study कर लेंगे, तो इससे हम timber की quality जो है, वो बढ़ा सकते हैं, उसके बाद next देखे, production of economically valuable species, आपको पता है, कि यह सारे जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि आप sales, और यह सब timber को आप दीखेंगे, तो यह costly होता है, अगर हम अच्छे से study कर है, कि एकी दर की species उगाने से क्या होता है, जमीन के fertility पर भी effect पड़ता है, तो अगर हम अच्छे से study कर लेंगे, तो rotation of species को भी हमें क्या है, कम करना पड़ेगा, उसके बाद देखे, और forestation and reforestation, आपको पता है, कि और forestation and reforestation में difference क्या होता है, कि reforestation का मतलब क्या होता है, क जैसे अगर कहीं पर जंगल था, उसको पुरा कट करके, कर दिया गया है, ठीक है, forest को पुरा कट कर दिया गया है, तो अगर हम वापस वहाँ पेड़ पौदे उगाते हैं, तो हम उसको reforestation कहते है, और forestation मतलब क्या होता है, कि जासे कोई खाली जगा है, उसमें हम क्या करते पेड़ों को उगाते हैं, तो वो और forestation के अंतरकत आता है, तो आप इसको ध्यान में रखेगा, एक बार और फिर से सुन लीजे, और forestation का मतलब क्या होता है, कि कोई खाली जगा है, उसको हम क्या है, पेड़ बेड लागा कर कि उसको जंगल रुप दे दे रहे हैं, लेकिन reforestation का मतलब क्या होता है, कि जैसे कहीं पर deforestation हो गया, कहीं पर जंगलों की कटाई हो चुकी है, तो हम वहाँ पर उसको वापस से maintain करते हैं, वापस से forest की तरह बनाते हैं, तो उसको reforestation क्याते हैं, उसके बाद अगर आप last देखेंगे, introduction of exotic मतलब की कोई नया चीज़ है, कुछ चीज़ को हम introduce कर सकते हैं, अगर हमें silvy culture के बारे में बहुत अच्छ से जानकारी है, तो ये कुछ objectives हैं silvy culture के, जिसको क्या आप लोगों को याद रखना है, हिंदी मिनिमाले आप यहां से देख सकते हैं, यहां पे हिंदी में दिया हुआ है, तो आप इसको read करें और अच्छी तरह से आप लोग समझें, उसके बाद next देखें, tree development, tree development का मतलब क्या होता है, कि पेडों का विकास, आपको पता है, एक चोटी सी बीच से क्या होता है, आप देखते हैं, तो पूरा पेड जो है, उस तरह का develop हो जाता है, यह काफी long process, काफी साल लगते हैं, तो थोड़ा सा जानकारी जो है ले लेते हैं, development of tree starts from germination of seeds to harvest, जैसे आप देखेंगे, जमीन के अंदर आपने मालो कि कोई भी बीच है, आपने लगाया, दीरे से इसके में क्या चोटा सा अंकुर, मतलब कि चोटा सा sapling इस तरह आता है, फिर उसके बाद धीरे से यह plant बनता है, फिर दीरे करके यह tree बनता है, इस तरह की पूरी process जो चलती है, तो आप देखें, पहले जो stage होता है, seedling मतलब कि आपने seed डाला, उसके बाद sapling मतलब कि चोटा सा पौधा जो हो निकला, फिर उसके बाद फाइनली जा करके आगे चल करके यह tree बनता है, तो seedling जो होता है, उ उसका जो growth है, वो थोड़ा सा slow down हो चुका है, sapling का मतलब, उसके बाद tree जो होता है, आपको पता है, कि इसकी height बहुत जादा हो जाती है, tree आप लोग को define करने के जरुवत नहीं है, कि ट्रे किस तरीके का होता है, तो आप तीन जो stages होते है, उसको आप अच्छी तरह से समझ हो गया, आपको पता है, कि जैसे plant जब छोटा होता है, तो वो जल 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 ली grow करता है, लेकिन एक time आजाता है, जब वो sapling, उसको हम फिर कहीं भी ले जा सकते है, आप लोग देखते है, कि कहीं भी plantation होता है, तो हम बोलते है, इतने sapling चाहिए, plants का, तो उस तरीके से आप य क्लासिफिकेशन देखेंगे, plant को, हम किस तरह से classify कर सकते है, सबसे पहले trees को देखें, trees को आप लोगों को बताने कि जरूरत नहीं है, trees का सा दिखता है, आप अपने आस पास सभी जगा, सभी जगा यह देखते है, उसके बाद देखें, shrub, shrub का मतलब क्या होता है, कि इस जारी, आप लोग देखेंगे, तो generally flowers जो होते हैं, वो कुछ इस प्रकार के दिखते है, उसके बाद herbs को आप देखेंगे, तो herbs का मतलब क्या होता है, कि कुछ इस तरह के, इनका green एक जो इनका stem होता है, यह जो आप portion देखने है, यह green रहता है, और यह herbs, ठीक है, अगर आप प्लांट रहता है, वो creepers के अंतर गताता है, उसके बाद आप climbers को आप देख सकते हैं, climbers कुछ इस प्रकार करते हैं, सीधे रहेंगे, और इनकी भी height जो हो कम रहती है, इसको आप एक बार और अची तरह से देख लिजी कि with examples, तो climbers हम ऐसे plants को कहते है, जिनका की stem जो होता होता है, बैसा नहीं कि यह बहुत इनका stem जो रहेगा, वो बहुत मजबूत रहेगा, ठीक है, थोड़ा सा weak रहता है, उसके बाद creepers को अगर आप देखेंगे, तो आपके दिमाग में आना चाना चाहिए, कि यह watermelon हो गया, ठीक है, जो थोड़ा सा जमीन पर ही रहता है, ठीक पालक, spinach, उसके बाद coriander, यह सब क्या काफी अच्छा example, herbs का, तो यह भी बहुत छोटे plants होते हैं, इनका soft green color का, इनका stem होता है, इनके जो leaves and flowers होते हैं, उसको generally हम perfumes, cooking, medicine, यह सब में use करते हैं, उसके बाद next आप देखेंगे shrubs, shrubs में सबसे अच्छा example है, तो आप देखेंग तो rose plant हो गया, उसके बाद cotton हो गया, या फिर कुछ और flowers चोकी क्या है, छोटी height के रहते हैं, और एक साथ बहुत घने टाइप के रहते हैं, तो श्रब को आप देखें, इनके बहुत सारे branches होते हैं, और यह generally crown पे ही एकदम लगी होते हैं, इनका जो stem होता है, woody होता है, thin हो parts of tree, parts of tree, आप लोग next हम देखेंगे कि किस टाइप के different parts होते हैं, tree के सबसे पहले जो यह उपर में आपको यह पूरा portion दिखता है, इसको हम crown कहते हैं, यह कहीं पे भी, यह सब आपको pandex ले जरूरी है, क्योंकि यह सब terminology क्या है, आगे चलके use आ सकती है, तो यह सब crown का बोल यह सब आप लोगों को अरड़ी पता है, बस crown को आप देख लीजएगे, crown क्या पूरा जो यह leaves वाल पूरा portion कहलाता है, crown, तो इसको आप याद रखेगा, और उसके पर next देखते हैं, कि यहां पे जो plant होते हैं, trees के उनके characteristics के बारे में देखते हैं, सबसे पहले leaf, आप ज़रूरत नहीं है, कि जो leaves होती है, उनको वो किस तरह की होती है, तिया flat होती है, green color होता है, different plants होते हैं, इनके leaf का color भी अलग होता है, तो यह varies करती है, बिल्कुल vary करती है, अगर different plant रहेगा, different species रहेगा, तो किसी का आप देखेंगे, yellow होता है, कहीं red होता है, किसी भी तरह अगर उसका leaf हो सकता है, और अगर मालीजे, tint को हम क्या बोलते है, tint का मतलब क्या होता है, जैसे आपको पता है, कि जब आता है fall, मतलब जैसे आपको पता है, spring season में क्या होता है, सारे leaves खिर जाते है, तो color change होता है, आपको पता है, जब fall होता है, उसके पहले क्या होता है, yellowish कलर आजरता है तो उसको हम टिंट कहते हैं उसके बाद देखिए the tree color changes at the time of maturation आपको पता है कि जैसे अगर आप कोई भी प्लान थी जैसे for example mango tree में ही ले लेंगे तो starting में आप देखते हैं हलका सा reddish type का जो पता है वो रहता है उसके बाद आगे चलकर कि वो green और dark green होता है ऐसी कि आप और किसी में भी देखेंगे तो starting में हलका जब छोटा रहता है तो उसका जो composition है उसका जो pigmentation हो थोड़ा सा light रहता है जैसे बढ़ा होते जाता है तो उसका color भी change होते जाता है का मतलब क्या होता है तना जैसे माली जी यह एक कोई तना गया हुआ है तो इसको हम जैसे कि यहां पर माली जी कोई main branch है उससे ही यह cut करके यह बना हुआ है यह further क्या होगा कि यहां से माली जी कि कुछ और branches इस तरह की जाएंगी ठीक का मतलब क्या होता है कि यह थोड़ा थिक होता है इसके बाद और चोट-चोटी branches में डिवाइड हो जाता है branches का मतलब क्या होता ह चाका होता है और इसका मतलब माली जी तैना तो यह तो आप क्या बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं इससे रिलेटर बड़ कुछ आपको terminology याद रखनी है और यह चीज़ आप याद रखिए स्टैम हम ऐसे बहुत सकते कि प्रिंसेपल एक्सेस है जहां से कि नए बर्ट और श यहां से इसका जो यह लूवर पार्ट है और जहां से में ब्रांच के है और गीव अफ मतलब की जहां से यह न्यू ब्रांच निकला हुआ है तो इस डिस्टेंस को आप क्या कहेंगे इस पोर्शन को आप कह सकते है बोल उसके बाद आप लोगों को पता है कि जैसे कोई भी स इस टैम में वह शुरू में क्या होता है कि थोड़ा उसका थिकनेस रहता है फिर उसके बाद धीरे धीरे उसका जो यह डाइमीटर हो कम होता जाता है तो इसको क्या कहते है आप दो ने अगर कोई टेकनिकल सब्जेक्ट पढ़ा है मॉस या सौम इस समय की भी क्या होता है कि टेपरिंग टेपर सिलेंडर होता है कि यहां का जो डामीटर है ऐस कंपेर टू यहां के डामीटर से इस तरह से डिक्रीज होता जाता है तो उसको हम क्या है तो टेपरिंग रॉड कहते हैं इस तरह का आप कह सकते हैं उसके बाद नेक्स देखिए यहां पे आप लोग को यह चीज़ याद रखना है कि जितना टैपर टैपरिंग उसका कम होगा उतना ज्यादा उसको हम प्रिफर करेंगे क्योंकि अगर सिलेंडिकल है तो यह हम जादा अच्छा रहेगा हमारे लिए हम इसको कहीं भी यूज कर सकते हैं तिमबर का आपको पता है कि जितना वह उसमें अ अच्छा स्ट्रीट रहेगा उतना हमारे लिए अच्छा है उसके वाए नेक्स देखें फ्लोटिंग इसका मतलब क्या होता है इर्रेगुलर स्वेलिंग एन इन वलुश जैसे माली जी कोई है यहां पर माली जी टिमबर है उसमें कहीं कहीं पर अंडिलेशन है ठीक है इर्र सब्सक्राइब करते हैं किस तरह से क्राउन का डेवलप्मेंट हम इस तरह से इसको डिफाइन करते हैं इसका लेंथ और विट जो है वो कितना है उसके बाद नेक्स दिखते है रूट्स रूट्स आप सभी को पता है कि जो जमीन के अंदर ठीक है यह स्ट्रक्टर होता है रूट्स का काफ़ी इसको लाई करता है कहीं कहीं पर सर्फिस के ऊपर भी रहता है उसको हम एरियल कहते है और अगर जन्री अदर वॉटर के ऊपर है तो इसको अम एरेटिंग कहते हैं उसके बाद जो यह रूट्स होता अगर मुसको डिफाइन करना चाहिए तो यह जन्रली ऐसा पार्ट है बो वे गने कeping चक्रण्च को आगर घ्र family को सकतंधें इस यह stभी रूट गया हुआ है तो यह क्या होगा यह प्राइमरी उसके प्सक्या करए चोटे-चोटे जाते हैं तो यह क्या हुब क refr लेटरल रूट्ब कहते हैं तो यह इसके बाद ईसके बारे में याद रखेगा ईसके बाद branch ब्रांच का मतलब कि चैनल कोई stem है ये further और divide है तो उसको भूंप कि शाका गएंगे श ने और branches निकले होते हैं तो ऐसे और चोगत इस तरह के ब्रांच चैनल होते हैं तो जैसे बार्व आप लोगों को पता है कि दो टाइप के बार्व ह their inner and outer सब्तर बार्क होता है तो उसके आप फइगर में देखेंगे तो आप लोग याशी तरसे समझ आजा ाएगा कि जैसे बार्क अगर आप आप सब्सक्रोष क्रोस सेक्शन का तो ये है ये होता है आउटर बार कि मतलब जो सबसे बाहर श roascular लिए इसके बाद टिंक है इसके अंदर जो होता है वो होता है इनर बार यह जो structure इसको आप अच्छे से याद रखेगा उसके बाद यह जो आपको इस तरह के structure दिख रहे हैं इसको हम cambium layer कहते हैं यह cambium layer क्या करता है कि मतलब यह एक तरसे समझ लिए frame को maintain करके रखता है कि यह जैसे आपको इस टाइप के lines दिख रहे हैं यह cambium layer होता है उसके बाद यहां पर जो सबसे अंदर में यह circular होता है इसको पित कहते हैं समझ लिए एक तरसी center है उसके बाद growth ring इसको हम annual ring भी कहते हैं यह जितने number of rings होंगे वह उसकी age बताता है किसी भी timber की किसी भी tree की वह age बताता है कि वह कितना पुराना है ठीक है जितने जादे rings होंगे उतना ज बाद यह जो थोड़ा यह outer में है इसको हम support कहते हैं तो आप लोगों को इसके बाद में जादा detail में जाने के ज़रूत नहीं है आप बस इतना समझ लिए कि इसका जो parts of अगर हम किसी trunk का देखते हैं किसी भी trunk मतलब क्या stem ठीक है stem आप समझ सकते हैं तो यह कौन-कौन से parts कह पर आते हैं इनका थोड़ा naming भी आप लोगों अच्छे से clear रखेगा कि इसका inner bark कहा है outer bark कहा है heartwood कहा है तो यह सब जो naming है इसको अच्छी तर से ध्यान में रखेगा और उसके बाद bark के बारे में और कुछ important बाते देख लेते हैं तो यह outer most layer है तो आउटर most layer अगर यह strong रह पाएगा इसका यह woody structure होता है उसके बाद inner park और outer park होता है यह तो हम लोगों ने देखी लिया उसके बाद inner park जो हता है living tissue होता है ठीक है तो यह inner most area में होता है उसके बाद outer park थोड़ा dark होता है dead tissue dead tissue मतलब की जैसे आप देखते हैं तो वो कहते हैं बाहर environment में रहता है उसमें पाए जाते हैं उसके बाद अगर आप next point देखिए जो बार्क होता है smooth and rough अंदर वाल आप देखें को थोड़ा smooth रहता है बाहर आप लोग देखते हैं ट्री को तो यह होता है rough होता है texture में उसके बाद appearance टेक appearance जो होता है appearance को भी हम देख कर के बता देते हैं कई साइड ट्री जादा hard होता जाता है तो मेली annular ring को देख कर बताते हैं लेकिन भार्ग को भी देख कर कि कई ट्रीग्स में पता चलता है ठीक है इस वीडियो में इतना ही I hope so आप लोगों को lecture पसंद आया होगा इसके बाद next lecture में हम next topic cover करेंगी plant propagation का मतलब क्या होता है कि किस तरह से हम हमार प्लांट्स को cutting grafting के सब किया जाता है सो बने रहें लेक्स लेक्चर सीरीस में next lecture में हम वो सारे topics cover करेंगे आज के लिए इतना ही thank you everyone